हेलो फ्रेंड्स, मैं पंडित Brij Bhushan Sharma Brij future point के सौजन्य से आप लोगों का अपने चैनल पे तहे हार्दिक दिल से स्वागत करता हूं और आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। आप सबका प्रेम और स्नेह देखकर मेरे मन बड़ा उत्साहित है। मैं आपको इस स्नेह के लिए मैं आप सब लोगों को आगे भी ऐसी सेवा देता रहूँगा जिससे आपको इन वीडियो को देख के जीवन में एक सुधार आए। दोस्तों, मेरा उद्देश्य इन सब बातों के पीछे अज्ञानी को ज्ञानी बनाना है। जो अज्ञानता के भेष में लोग काफ़ी परेशान थे, जो ज्योतिष के रूप में लोगों ने काफ़ी शोषण कर रखा है या अज्ञानता के वशीभूत, इसलिए कम से कम लोग इन बातों से सावधान हो जाएं और बातों को समझें। आज मेरा विषय है सात, सात नंबर ketu. यह एक ग्रह धोखे का है। यह ketu एक राक्षस है। rahu ketu का धड़ है और rahu सिर है, और इनका संबंध जब रानी के साथ हो जाता है तो रानी अपने हिसाब से ketu को एडजस्ट करके जीवन में सरल तरीके से काम करने के लिए प्रेरित करती है। आज इस वीडियो के विषय में मैं आपको पूर्ण रूप से ज्ञान दे रहा हूं। दोस्तों, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं जो भी वीडियो बना रहा हूं उसे तहे दिल से, शांति से, एकांत में पूरी देखें और उन तथ्यों को, भाव को समझें। अरबों की जनसंख्या में मैं सबको खुश नहीं कर सकता, लेकिन जितने भी लोग मेरी वीडियो को देखेंगे वो संतुष्ट भी होंगे और उन्हें जीवन में सफलता की तरफ प्रेरित भी होंगे। मैं वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बताना चाहता हूं, अगर आप अपना नाम ठीक कर लेते हैं, आप अपना मोबाइल नंबर ठीक कर लेते हैं, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ में आई हुई तथ्यों, आंकड़ों की कमी को पूरा कर लेते हैं, तो आप जीवन में सफल बन सकते हैं। मेरे यहाँ पर कल एक क्लास भी चालू हो रही है, vedic की क्लास। मैं पूजा भी करवाता हूँ, उज्जैन में काल सर्प की पूजा भी करवाता हूँ। दोस्तों, मेरा मकसद सही मार्गदर्शन करना है। यदि आप लोग को अच्छा लगे तो आप लोग मेरे से संपर्क जरूर करें। अब मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। देखो दोस्तों, सात नंबर यह एक अच्छा मेल नहीं कहा जा सकता, क्योंकि राक्षस और रानी का क्या मेल। राक्षस ने तो हमेशा धोखा देना ही सीखा है, लेकिन ketu का सिर नहीं है। ketu धोखा नहीं दे सकता। धोखा वही देगा जिसके पास दिमाग होगा। ketu के पास तो धड़ है और धड़ एक शक्ति है। जब रानी के ये समझ में आया कि ये इसके, इसके पास ओनली शक्ति है, तो रानी उस ग्रह को, उस धड़ को अपने अनुसार काम में सही लगा सकती है। अगर रानी चंद्रमा मन है, मन अगर सही दिशा में पहुंच जाएगा तो ketu महाराज जी सही दिशा में कार्य करना शुरू कर देंगे, और मन गलत दिशा में चला जाएगा तो ketu महाराज जी गलत काम में उसका साथ देना शुरू कर देंगे। तो ketu का तो काम हर ग्रह के साथ बैठ के उसकी ताकत को बढ़ाना है। ketu का और चंद्रमा का तालमेल में मन पे, चंद्रमा पे निर्भर करता है। यदि चंद्रमा हमारी kundali के अंदर अच्छा है तो हमारा प्रभाव उसका अच्छा जाएगा, और चंद्रमा हमारी kundali में अच्छा नहीं है तो उसका प्रभाव बुरा जाएगा। दोस्तों, हर चीज के दो पहलू हैं, अच्छा और बुरा। तो आप इस तथ्य को थोड़ा ध्यान से समझें और आगे मैं विश्लेषण करते जा रहा हूं। दोस्तों, सात और दो मूल्यांक और भाग्यांक, इनकी डेस्टिनी चालीस परसेंट होती है, ठीक है ना। मैं बताना चाहता हूं, चंद्रमा अगर सही स्थिति में है, चंद्रमा का नंबर दो चंद्रमा का है, मतभेद तभी उत्पन्न हो सकते हैं जब अंक दो अंक सात के ऊपर इल्जाम लगाए। अंक सात उच्च पदासीन लोगों से संबंध रखता है, उसकी एकाग्र प्रवृत्ति है, उसका रिसर्चिंग नेचर है, वो मस्त, मस्तिष्क शक पैदा करता है। अंक दो के मस्तिष्क में शक पैदा करता है, जिसके कारण अंक दो कभी-कभी अति प्रतिक्रिया व्यक्त कर देता है। किंतु सात का आकर्षण स्थिति को नियंत्रण में कर देता है, क्योंकि सात के पास तो कुछ है ही नहीं। इस तरीके से दोस्तों समझो, यह एक अच्छा मेल नहीं है, क्योंकि अंक सात धोखा है, निराशा का अंक है, और अंक दो योग्य है किंतु कमजोर अंक है। यह जीवन में अधिक संघर्ष, धोखा एवं सफलता दे सकता है। इस तरह के लोगों को काफी तरह से संघर्ष करने पड़ सकते हैं। कई बार जीवन में सफलता फलता नसीब नहीं होती है, और अगर मिलती है तो बहुत मेहनत और मुश्किल के साथ मिलती है। इस तरह ये लोग नेवी में जाएं, अगर ये पानी से संबंधित कार्य करेंगे तो ketu महाराज जी चंद्रमा के कार्य में अच्छी मदद देंगे और उनका अच्छा व्यापार और अच्छा होगा। डेयरी का काम करें, इस तरह के व्यापार में अच्छी सफलता पा सकते हैं। इन लोगों के साथ तालमेल बिठाने में दिक्कत आती है। ऐसा जातक कोमल स्वभाव का, दयालु भाव का, दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहती है। अच्छे आदर्श और सफलता प्राप्ति के विचारशील रहते हैं। आर्थिक तौर पर संपन्न और अच्छी शिक्षा प्राप्त होती है। परमात्मा में विश्वास होने के कारण अपने लक्ष्य को हासिल कर लेते हैं। मित्र भाव वाले होते हैं, लेकिन अलग रहना पसंद करते हैं। लिखने एवं भाव के जरिए खुद को अच्छा साबित कर सकते हैं। खुश एवं गमी का अनुभव करते हैं। एक साथ काम करते हैं। यह हमेशा भविष्य के बारे में सोचते हैं।
जिसकी वजह से फैसला लेने में देरी कर लेते हैं। नाम अंक अगर हमारा ठीक हो जाता है, उसकी डेस्टिनी हमारा काम करती है, ऐसे अवसर पर हम लाभ को उठा सकते हैं। अवसर मिलने पर नाम से संतुष्ट रहते हैं। कार्य कैसे हो सकते हैं इनके? लिखना, बोलना, पानी से संबंधित, आर्किटेक्ट, कृषि, कविता, पेंटिंग आदि कार्य इनके लिए उपयुक्त है। उपाय साथ रहना चाहिए, साथ चाहिए सूर्य की उपासना, यंत्र आदि, क्योंकि दो नंबर चंद्रमा है, एक नंबर राजा है और ketu का भी अपना सर नहीं, सर नहीं है, तो सूर्य जैसा कार्य करेगा वैसे ही ketu कार्य करेगा। तो यहाँ पे अगर एक नंबर की एनर्जी काम करेगी तो हम जीवन में अपने को बहुत अच्छा महसूस करेंगे। अब देखो दोस्तों, सात नंबर होने से, सात नंबर होने से कल्पना शक्ति का धनी, यात्रा, पर्यटन एवं सपाटा पर धन व्यय करने वाले होते हैं। इनकी विदेशों से जहाज, मोटर आदि वाहनों से विशेष लाभ प्राप्त होते हैं। अत्यंत ज्ञान की अधिकता होने से ये दूसरों की मन की बात को जान लेते हैं। इनका कार्य यदा कदा परिवर्तित होता है। अपने विचारों द्वारा नई परंपराओं को स्थापित करते हैं। सात नंबर ketu, ketu सफा है। अगर किसी का सात नंबर प्रबल है, वो किसी को झूठे भी जो बात कह देगा, उसके मुंह से निकली हुई कोई भी बात सफल हो जाती है, क्योंकि सात नंबर झंडा है, झंडा सदा ऊंचा रहता है। सात नंबर वाले व्यक्ति हमेशा शिखर पे रहते हैं। जब दो नंबर के साथ इनके संबंध बनते हैं तो दो नंबर का नेचर क्या होता है? ऐसे व्यक्ति चंचल स्वभाव के होते हैं, कल्पनाशील होते हैं, कला प्रेमी होते हैं, कला प्रेमी एवं स्नेहशील प्रभाव के स्वभाव वाले व्यक्ति होते हैं। बुद्धिमान में काफ़ी चतुर होते हैं। मनुष्य को विचारधारा से लेकर आचरण, व्यवहार, वाणी आदि पर इस दिशा का प्रभाव पड़ता है। जिन लोगों के जन्म में सात सोलह पच्चीस तारीख को हुआ है, वे ड्राइवर नंबर सात वाले हैं। ऐसे लोग कभी किसी को धोखा नहीं देते। जैसे विक्की कौशल जी की हम बताएंगे, सोलह पाँच उन्नीस सौ अट्ठासी डेट है, ड्राइवर, ड्राइवर सात का Conductor दो है। दोनों ही सौभाग्य नंबर है, दोनों में से कोई भी एग्रेसिव नंबर नहीं है, लेकिन Conductor नंबर दो होने से मूड स्विंग होगा, क्योंकि दो नंबर चंद्रमा है, चंद्रमा मन है। अगर किसी की बुरे ग्रह की दृष्टि चंद्रमा पे पड़ जाती है तो उसके अंदर उसका माइंड अपसेट हो जाता है। जब ketu और चंद्रमा एक साथ होते हैं तो ketu का काम क्या है? तड़फन। वो तड़फन पैदा करता है, क्योंकि धड़ तड़फ रहा है सिर से मिलने के लिए, चार नंबर से मिलने के लिए। अगर वो तड़फन चंद्रमा के मन में आ जाती है उसकी, क्योंकि चंद्रमा दयालु भाव का होता है, अब वो सात नंबर की तड़फन देख के उसके मन में भी एक दया का भाव जाग जाता है। तो सात दो वाले व्यक्ति जीवन के अंदर दुखी परेशान रहते हैं। दोस्तों बारीकी से समझते चले जाओ, लेकिन सात नंबर एक स्टेबल देगा। अगर नेम नंबर सही है तो ये बहुत अच्छी ऊंचाइयों पर जा सकता है। अगर नेम नंबर सही नहीं है तो ऐसे लोग अपना रास्ता तक खो जाते हैं, गलत काम की में फंस जाते हैं, क्योंकि ketu तो पे का सर तो है ही नहीं, ये कहीं पे भी गिर सकता है, ये कुएं में भी गिर सकता है और नदी में भी गिर सकता है। क्यों? कि इसका अपना कोई वजूद नहीं है। अगर ये कहीं गिर जाएगा तो अचानक किसी भी व्यक्ति के साथ घटना दुर्घटनाएं घटित हो जाएंगी और वो कल्पना भी नहीं करेगा, वो सोचेगा भी नहीं, मेरे ये तो मेरे दिमाग में भी नहीं थी। तो सात नंबर वाला ऐसे काम करता है। दो वाले लोग बहुत सॉफ्ट हार्ट के होते हैं, बहुत हेल्पफुल नेचर के होते हैं, एकांत में शांति में रहना पसंद करते हैं। सात नंबर भी एकांत पसंद करता है, इसको भीड़ पसंद नहीं आती। कोई लक्ष्य तय कर लेते हैं तो किसी भी तरह का उस तक पहुंचना चाहेंगे। दो नंबर होने से बहुत सारी थ्रोट आएंगी, बहुत अच्छा लेखक बन जाएंगे। दोस्तों, मैं अभी आपको विक्की कौशल जो फिल्मी डायरेक्ट डायरेक्टर हैं उनके बारे में भी बताऊंगा, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखने का प्रयास करना। बहुत अच्छे लेखक बन जाते हैं, सोचने के अद्भुत क्षमता होती है, बाकी लोगों से बहुत ऊपर होते हैं, कई बार कंफ्यूज भी रहते हैं। अगर नेम नंबर करेक्ट है तो आप कंफ्यूजन से बाहर निकल सकते हैं। इनका कंफ्यूजन की कमी होती है। लक्की नंबर एक और पाँच होता है। Lucky colour red and green होता है। लक्की डायरेक्शन ईस्ट जोन होती है। अपने घर की ईस्ट जोन में पाँच मिनट जरूर बैठें उसमें, क्योंकि वहाँ की एनर्जी एक्टिवेट हो जाती है। Professional writing, teaching, water expert, painting. अच्छा, अब मैं आपको ये बता ही रहा हूँ दोस्तों, फिर मैं आप लोगों से कहता हूँ, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है चैनल तो मेरे आप चैनल पे जाएं, मेरी वीडियो देखें। अगर आपके पास पैसे की भी गुंजाइश नहीं है तो मेरे चैनल से आप Lo Shu grid सीख सकते हैं। मेरी Lo Shu grid में मैं कंसल्टेंसी भी देता हूँ। कंसल्टेंसी में मैं ये भी बताता हूँ कि व्यक्ति विदेश जाएगा नहीं जाएगा, क्या करेगा क्या नहीं करेगा, पूर्ण रूप से सारा ज्ञान देने का प्रयास करता हूँ। तो आप मेरे चैनल को देखिए। अब मैं आपको एक वीडियो बताता हूँ, विक्की कौशल। इनका जन्म सोलह पाँच उन्नीस सौ अट्ठासी का हुआ। तो इनका क्या आया, मूल्यांक दो और भाग्यांक, मूल्यांक सात और भाग्यांक दो, सोलह पाँच उन्नीस सौ अट्ठासी। इनका नाइन फाइव डबल वन क्रीड में आया। तो इनकी विल पावर बहुत मजबूत है, इनका surya बहुत मजबूत है। टू सेवन सिक्स जब इनके पास आता है तो ये एक्शन प्लान इनका बहुत मजबूत होता है। डबल एट डबल वन सिक्स आता है तो ऐसे व्यक्ति प्रैक्टिकल होते हैं, सरकारी काम से भी संबंध रखते हैं, सरकार में भी कोई ना कोई इनका इन्वॉल्वमेंट होता है। दोस्तों, एक शब्द के ना बहुत अर्थ होते हैं। मैं बार बार आपको सात और दो के बारे में तथ्यों को समझा रहा हूँ। सात ketu है, और दो धड़ मन चंद्रमा है। तो अब मैंने क्या देखा, पाँच दो का योग है। पाँच क्या है? बुद्धि। दो क्या है? मन। ऐसा व्यक्ति बहुत बुद्धिमान होता है, बहुत समझदार होता है। एट फाइव टू का इनके पास ग्रिड बन रही है। एट फाइव टू ये साबित करता है कि ऐसे व्यक्ति एक अच्छी प्रॉपर्टी वाला होना चाहिए। मैंने क्या बताया, विक्की कौशल का नंबर सात पे आ जाता है, पाँच सात। अब बुध और ketu का मेल है और सेवन सिक्स भी है। ऐसा पति अपनी पत्नी की बड़ी केयर करता है। नाइन सेवन है, ऐसा व्यक्ति आध्यात्मिक भी होता है। इलेवन सेवन है, ये रिसर्चिंग नेचर का भी होता है। दोस्तों, मैं आपको हर तरह से सारी बातों को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। कॉम्बिनेशन भी बता दिए मैंने आपको। इनका कुआं नंबर थ्री होता है, मूल्यांक सात ketu है, शुभ तारीख सात सोलह पच्चीस है, शुभ दिन मंडे है, शुभ रंग ग्रे है, मित्र अंक एक दो सात है, शत्रु अंक तीन छः आठ नौ है, सम अंक पाँच है। अब दोस्तों मैंने इतना बताया, इसके बाद मैं फिर आपको बताने का प्रयास करता हूँ। सात और दो लोग जो लाइफ में कंफ्यूज के साथ ही जीते हैं, क्योंकि दो नंबर मन में कोई टेंशन आ गई तो सात नंबर वाले में अपने आप आ जाएगी, क्योंकि सात वाला का अपना कोई वजूद नहीं होता, वो तो दूसरे को देख कर जीता है। पर अच्छा कॉम्बिनेशन लाइफ में बहुत बड़ा सपोर्ट दे सकता है। अपने बारे में या अपने किसी निजी करीबी के बारे में सोच सोच कर अपने आप को बीमार भी कर लेता है। नेम स्पेलिंग एक या छः पे रखें। देखो दोस्तों, अगर सात और दो का मेल है तो मैं पाँच के लिए कभी नहीं कहूँगा। जो लोग पाँच के लिए कहते हैं, मैं उन लोगों से भी एक ये कहना चाहता हूँ, दो नंबर का पाँच नंबर शत्रु है, तो ऐसे व्यक्ति को कभी भी अपना नंबर पाँच पे नहीं रखना चाहिए। ऐसा कहने वाला बहुत कम लोग हैं, उनमें मैं एक व्यक्ति ऐसा हूँ। मैं तथ्यपूर्ण आंकड़ों से आपको बता सकता हूँ, पाँच नंबर पे दो नंबर वालों को कभी नाम नहीं रखना चाहिए। अच्छा, ब्लैक डार्क ब्लू कपड़े से दूर रहें, सोमवार को मंदिर में जाएं, शिव जी पर दूध चढ़ाएं, सूर्य को जल चढ़ाएं, जब भी पानी पिएं ग्रीन कलर की बोतल में पिएं, क्योंकि ये आपके मन के शांत करेगी। क्योंकि सात और दो वालों को निगेटिव ख्याल ज़्यादा आते हैं। जब ये दुनिया के साथ जुड़ेंगे तो इनको धोखे मिलते हैं, बढ़ जाते हैं। इसलिए अपने नेम की स्पेलिंग को बिल्कुल ठीक करें, ठीक है, नेम की स्पेलिंग को पॉजिटिव रखें। दोस्तों मैं ये सारी बातें आपको बताना चाहता हूँ। अब इसके साथ साथ मैं अभी आपको कुछ और बातें बताना चाहता हूँ। दोस्तों ध्यान से सुने, मैंने आपको क्या बताई है, एक अच्छा मेल नहीं है, क्योंकि अंक सात धोखा और निराशा का अंक भी है। अंक दो योग्य किंतु कमजोर है, यह जीवन में अधिक संघर्ष एवं सफलता दे सकता है। इस तरह के लोगों को काफ़ी तरह के संघर्ष करने पड़ सकते हैं। कई बार जीवन में सफलता नसीब नहीं होती, अगर मिलती है तो बहुत मेहनत मुश्किल के बाद मिलती है। इस तरह के लोग नेवी में जाएं, इनको कोई ऐसा कार्य करना जिससे पानी का भरपूर उपयोग होता है, जैसे मैंने आपको सारे के सारे बता दिए थे। अब दोस्तों मैं आपसे कुछ दो चार बातें और अच्छी शेयर करना चाहता हूं जो आपको जीवन में बहुत कुछ सीखने के लिए मौका देंगी। जिसके पास उम्मीदें हैं वो लाख बार हार के भी हार नहीं सकता। जीवन में सबसे बड़ा गुरु वक्त होता है, क्योंकि जो वक्त सिखाता है वो कोई नहीं सिखा पाता। एक बेहतरीन इंसान अपनी जुबान से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर लिखी जाती हैं। अगर दीवारों पर और किताबों पर लिखी बातों से और यह बात सुनने से ये ज्ञान हो सके तो कोई भी पढ़ जाता है, कोई भी पढ़ ले, लेकिन जब तक गुरु की वाइब्रेशन नहीं मिलती तब तक आदमी का उद्धार नहीं होता। शब्दों का भी अपना एक तापमान होता है, ये सुकून भी देते हैं और जला भी देते हैं। कष्ट से मत घबराओ, कष्टों से जीवन संवरता है। सोने पर जब चोट होती है तभी सोना निखरता है। दोस्तों, मैं अपने अनुभव के अनुसार आपको समय समय पे अच्छे ज्ञान की बातें बताता रहूँगा और आपको आनंद की प्राप्ति होती रहेगी। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ दो, सात और दो के बारे में मैंने बहुत कुछ बता दिया, थोड़ा सा और बता देता हूँ। सात नंबर दोनों ही शांत प्रिय हैं, एक लय में रहना चाहते हैं। सात अंतर्ज्ञानी है, अध्ययनशील है तथा साधक होता है। इसमें प्रकृति के उच्च नियमों की मानवता की भलाई के लिए पृथ्वी पे लाने की क्षमता है। अंक दो को अनुगामी तथ्यों को सकलन एवं कूटनीतिक है। सात के उन गहरे विचारों को किताब में परिणत कर सकते हैं, उसे बेकार धन की प्राप्ति कर सकते हैं। और दो के कर्मचारी सात की कंपनी में अपना शांत कूटनीतिक एवं कल्पना गुणों का उपयोग कर सकते हैं। और रहस्यवादी एकांत प्रिय होने के कारण किंतु यात्रा विशेषज्ञ एवं शोध में दिलचस्पी के कारण कंपनी आश्चर्यजनक रूप से अच्छा कार्य कर सकती है। दो कंपनी के उन गुण, गुणों में दिलचस्पी लेते हैं। दोस्तों, मैं अब इन सब बातों पर विराम लगाता हुआ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ और मैं अब विदा लेने से पहले आप लोगों को फिर एक बार कहना चाहता हूं और आपसे पूछना चाहता हूं, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक नई सोच के साथ मैं आपके पास आऊँगा, सात दिन की एक नई वीडियो बनाऊँगा। दोस्तों, फिर मैं आपके साथ और कंसल्टेंसी के लिए भी मुझसे कॉन्टैक्ट करें, क्योंकि कंसल्टेंसी करने से हमें अपने जीवन को जीने के तरीके के बारे में मालूम हो जाता है। मेरे यहाँ पे नोट्स भी मिलते हैं, मेरे यहाँ पे कंसल्टेंसी भी होती है और मेरे यहाँ पे क्लासें भी चलती हैं। अगर किसी को भी, और मेरे यहाँ पे प्रेम विवाह के बारे में भी बहुत कुछ बातें बताई जाती हैं। नमस्कार करना चाहता हूँ। जय हिंद।